देखो, इंडिया में रियल लाइफ इवेंट्स पर बहुत सारी पिक्चरें बनी हैं, जैसे Uri, the Kashmir files, the Kerala story and Fighter में अभी पुलवामा अटैक अभी आई है Article 370, मैंने देख ली है। आज आप बात करते हैं कैसी है मूवी। देखो, ये तो सबको ही पता है कि Article 370 को अभी अभी रिमूव किया गया है फिफ्थ ऑफ अगस्त 2019 को, जब मोदी जी दोबारा पीएम बने थे एंड उन्होंने वो कारनामा करके दिखाया जो बहुत से पॉलिटिशियंस नहीं कर पा रहे थे।
हम Article 370 हटाएंगे।
1947 आज़ादी के बाद से कैसे कश्मीर इंडिया का हिस्सा होकर भी नहीं था और उसको वो दर्जा नहीं मिल रहा था जो बाकी स्टेट्स को मिल रहा था।
आप क्या बात कर रहे हैं? मतलब आप पीओके और अक्साई चीन को भारत देश का हिस्सा नहीं मानते?
तो Article 370 को इसलिए रिमूव किया ताकि कश्मीर को भी इंडिया के बाकी स्टेट्स की तरह सेम स्तर मिले। और वही इस पिक्चर में आपको सटीक तरीके से दिखाया गया है। दो घंटा चालीस मिनट की ये पिक्चर आपको जरा भी बोर ना करते हुए ये बताया गया कि एक्चुअल में Article 370 क्या था और इसको किस लिए रिमूव किया गया, पहले तो इसको किस लिए लगाया गया था, मोदी जी का इसमें कितना बड़ा रोल है, अमित शाह जी का कितना बड़ा रोल है और कौन सा कौन सा इसमें पॉलिटिकल कुछ एजेंडा था, कैसे राजेश्वरी स्वामीनाथन ने जुनी हक्सर नाम की सीक्रेट एजेंट को हायर किया था जिसका रोल प्ले किया है Yami gautam ने, ये डिटेल में बताया गया है जो अब तक किसी मूवी में हमको देखने को नहीं मिला। अब ये तो जिसकी उसकी सोच पर डिपेंड करता है कि इसको आप प्रोपेगेंडा बोलो या फिर एक वाइज मूव, क्योंकि दो महीने के बाद अब इलेक्शन आ रहे हैं और इसको मोदी जी भर भर कर प्रमोट भी कर रहे हैं।
सुना है शायद इसी हफ्ते ये 370 को लेकर के कोई फिल्म आने वाली है।
अब मेरे हिसाब से करना भी चाहिए क्योंकि Article 370 के बारे में सबको जानना जरूरी है। And to be very honest, इस पिक्चर को देखने के बाद आप खुद बोलकर जाओगे।
वाह मोदी जी वाह।
एक्टिंग वाइज अगर बात करूं तो सबने बढ़िया काम किया, लेकिन कमाल का काम किया Yami gautam ने, क्योंकि ये बंदी ऐसी है जिसको किसी भी शेप में डालो वो शेप ले लेती है, मतलब पानी की तरह बिल्कुल। एंड अब तक मैंने जितनी भी यमी की पिक्चरें देखी है, बंदी ने कमाल काम किया है, काबिल तारीफ। national award दे दो इस बंदी को।
हर बार हर बार हर बार।
प्रिया मणि ने भी राजेश्वरी स्वामीनाथन के रोल में बहुत बढ़िया काम किया है। बाय the way, यहाँ पर भगवान श्री राम मोदी जी का कैरेक्टर प्ले करते हुए नजर आने वाले, इनको मोदी जी क्यों दिया गया था? क्योंकि वो एक्सेंट नहीं पकड़ रहे, मुझे उसका डाउट नहीं है, लेकिन सूट तो करना चाहिए यार कास्टिंग डायरेक्टर। हाँ बोल सकते हो अमित शाह का कैरेक्टर बहुत बढ़िया पोर्ट्रे किया है, लेकिन थोड़ा सा ओवर ड्रामेटिक लग जाता है।
क्या बात कर रहे हैं आप? जान दे देंगे हम उसके लिए।
national award विनिंग makers ने इसको बनाया है, मतलब aditya dhar ने उरी डायरेक्ट करी थी, उनको national award मिला, और अभी देखो aditya suhas jambhale इसको डायरेक्ट कर रहे हैं, तो इसको भी चांसेस है कि national award मिले। अगर उरी लवर हो तो उरी जैसे एक्शंस देखने को मिलेंगे, लेकिन सिर्फ वही है वो सोचकर मत जाना, क्योंकि इसमें बहुत सारे पेपर वर्क्स भी है। कागजी कार्रवाई के साथ कैसे 370 को हटाया गया था इन डिटेल में प्रस्तुत किया गया है, with the Pulwama attack and the wars and all, सब कुछ देखने को मिलेगा। मार्क my word, अगर ये मूवी हिट होती है तो ना वर्ड ऑफ माउथ से हिट होगी, और ये The kashmir files और केरला स्टोरी की तरह लोग इसको देखने के लिए जाएंगे। मुझे तो ऐसा लगता है कि हर भारतीय को पिक्चर देखनी ही चाहिए, नहीं तो आप बाद में जाकर वो किताबों के पन्ने ऐसे ऐसे उल्टा दिल्टा करोगे, कुछ घंटा समझ में आने वाला नहीं है। तो ये मूवी जाकर देखो, आपका पैसा वसूल जरूर होगा। तो इस पिक्चर को मैं दूंगा three point five out of five stars. अगर आपको अच्छा लगा रिव्यू तो प्लीज सब्सक्राइब करके जाना। Thank you so much.